हाय फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आज मैं बनाऊंगी egg Rezala. तो egg Rezala बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है। इसके लिए हमें चाहिए एग। मैं यहाँ पर सात एग ले ली हूँ। इसे मैंने बॉईल करके रखी हूँ। अब लेंगे काजू और ये है मगज़, मगज़ के दाने। ये काजू और मगज़ के दाने को मैं मिक्सी में पीस लूँगी। इसे मैं पीस के अलग से रख दूँगी। इसके बाद मैं प्याज, दो यहाँ पर मैं प्याज ली हूँ, लहसुन और अदरक, ये तीनों चीज़ों को मैं मिक्सी में पीस लूँगी। इसे भी ग्राइंडर में पीसने के बाद इसे हम अलग से रख देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसे मैं पीस ली हूँ। चलिए इसे मैं रख लेती हूँ। अब अंडे में थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे मैं एक चाकू से काट लूँगी। इसे धीरे धीरे काटिएगा, नहीं तो ये टूट जाएगा। बिल्कुल ही धीरे धीरे इस सब एग को मैं काट लूँगी। चलिए एग हो कट हो चुका है। अब मैं लूँगी कॉर्नफ्लावर। यहाँ पर चार पाँच चम्मच मैं कॉर्नफ्लावर ली हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छी तरह से एक घोल जैसा बना के रखूँगी। अब कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए देंगे। उसके बाद ये एग को जो कॉर्नफ्लावर में डिप करके रखूँगी। इसे कोटिंग अच्छा से कोटिंग कर लीजिएगा, नहीं तो ये निकल जाता है। अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी। सारे एग को धीमी आंच में फ्राई कर लेंगे। एक साइड हो जाने के बाद इसे पलट देंगे धीरे से। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। अब इसे निकाल लेंगे। सारे एग को ऐसे ही मैं फ्राई करके रख लूँगी। इसके बाद यहाँ पर लेंगे मिर्च, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची और दालचीनी। तेल में थोड़ा सा हम घी डालेंगे एक चम्मच। अब डालेंगे हम मिर्च और तीन तेज़पत्ता डालेंगे। इसके बाद लौंग डालेंगे। अब डालेंगे हम दालचीनी।
और छोटी इलायची। ये सारे मसाले थोड़ा फ्राई हो जाए, इसकी खुशबू आने लगे, तब प्याज, अदरक और लहसुन का जो पेस्ट है वो मैं इसमें डाल दूँगी। इसको डालने के बाद अच्छी तरह से इसे फ्राई कर लेंगे जब तक इसका कच्चापन ना चले जाए। अब इसमें काजू और जो मगज़ के दाने थे उसको मैं ग्राइंड करके रखी थी, वो इसमें मैं ऐड कर दूँगी। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और एक चम्मच शक्कर डालेंगे। आप शक्कर डाल भी सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। अब इसमें देखिए तेल ऊपर आ चुका है। मसाला फ्राई होने के बाद अब सारे एक को इस तरह मैं डाल दूँगी इसमें। एक को डालने के बाद इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करूँगी, ठंडा पानी नहीं, गर्म पानी ऐड करूँगी। फिर इसे धीरे से मिलाइएगा, नहीं तो ये निकल जाएगा। ये अच्छी तरह से मिला लीजिए। अब ये एक कर इसमें अब डालूँगी मैं केवड़े के पानी, एक चम्मच केवड़ा का पानी डाली हूँ। अभी इसमें डालूँगी एक चम्मच गुलाब जल, एक चम्मच गुलाब जल डाल दूँगी इसमें। अब इसे मिला लेंगे। अब इसे आप रेज़ाला चिकन का भी बना सकते हैं और मटन का भी रेज़ाला बनता है। इसे थोड़ा सा ढक दूँगी पाँच मिनट के लिए। देखिए हो चुका है। अब इसे मैं निकाल के सर्व कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसा लगा, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइए मुझे कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। जिन लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं वो ये फूलगोभी से भी आप बना सकते हैं, फूलगोभी के रेज़ाला। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताइए आपको रेसिपी कैसा लगा। तो आज इतना ही। Thanks for watching.